चंदरपूर सहर भारत के महराष्ट रज के पूर्वी हिस्से में बसाया सहर इंदर देवता की नगरी के नाम से पूरे भारत में परसिद है जिसे इंदरपूरी के नाम से भी जान जाता है जिसका मुख्याले चंदरपूर में ही स्थीत है यह सहर अपने नादपूर मंडल के अंतरगात आता है ये सहर अपने चारो और पडोसी जीलों से घिरा हुआ है जैसे उत्तर में नापपूर जीला उत्तरपूर में भंडारा जीला पूर में गणचुरोली जीला पच्छिम में यावतमान जीला और दच्छिन पच्छिम में तलंगाना राजिस से घिरा हुआ है चंदरपूर जीने में कुल 15 तहसीले 8 बलोग, 2 लोग सभा, 6 विधान सभा, 76 सामिल है 76 किलोमीटर वर्ग के छेतरफल में फैले हुए इस सहर की जनसंखिया साल 2011 के जनगन्ना के अनुसार 3,20,000 से भी अधीक थी इस सहर की कुल अबादी में से 71,8,4% हिंदू, 15,6,4% बोध, 10,0,07% मुसलिम, 0,10,9,4% सीख, यादी लोग निवास करते हैं और इस सहर की लिंगा अनुपात 1100 परती 953 महिलाय मौजूद है साचरता के दिरिष्टी कौन से देखा जाये तो इस सहर की कुल साचरता दर 89,10 मलाव 4,2% के करीब है और तो और इस सहर में जादतर बोले जाने वाली मुख्य भासा हिंदी, मराठी, यादी बोली जाती है यही आवगमन के दिरिष्टी कौन से देखा जाये तो चंदरपूर सहर, रेल मार्ग, सडक मार्ग, वायू मार्ग, अर्थात तीनों मार्गों से जुड़ा हुआ है रेल मार्ग, इस सहर में कुलतीन रेलवे स्टेशन माजूद है, जिन में चंदरपूर रेलवे स्टेशन इस सहर की मुख्य रेलवे स्टेशन है, जो महराष्ट और पडोसी राजियों के अनेज सहरों से यहां के लिए नीमित रेलकाणिया माजूद है सडक मार्ग यहां से होकर गुजरने वाली बसे मुंबै, नासीक, नागपूर, हैदराबाद यादी है जो महराश्ट के चंदरपूर सहर से देश के अन्य सहरों से जोडता है वायू मार्ग चंदरपूर सहर का नजदी की हवायादा नागपूर में डोक्तर बाबा सहेब अंबेड कर अंतराश्टी हवायादा अपने वायू मार्ग के जर्ये देश के अनेक सहरों से जुड़ा हुआ है चंदरपूर सहर के परचूर मात्रा में पाए जाने वाले कोईले खनन के कारण चंदरपूर सहर बलेक गोल्ड सिटी के नाम से पूरे भारत में जाना जाता है यह सहर कोईले खनन का केंदर भी माना गया है इस सहर की मुख्य फसले धान गेवू का पास यादी है चंद्रपूर सहर अपने खुबसूरत परियटक अस्थल के वज़ा से भी जाना जाता है तो आईए जानते हैं कि वो कौन सी परियटक अस्थल है जिनके बिना चंद्रपूर सहर का भर्मन अधूरा है चंद्रपूर का कीला चर्पत नदी के संगम पर बसा या कीला अपने खुबसूरत के कारान पूरे भारत में जाना जाता है इस कीले का निर्मान गोंड राजा खंडक बल्लाल साह ने करवाया था इस कीले का चार दवार है महाकाली मंदीर महाकाली मंदीर चंदरपूर सहर का सबसे परसिद मंदीर है इस प्राचीन मंदीर का निर्मान गोंड के राजा दोंडी रामसा ने करवाया था जो काफी खुपसुरत भी है अंचले स्वर मंदीर भगवान सीव को समर्पित है यह जरपत नदी के तट पर चंदरपूर किले के अंचले स्वर दवार से सटा हुआ है तड़ोबा राष्टी उध्यान यह राष्टी उध्यान चंदरपूर जीले से लगभग 30 किलोमेटर की दूरी पर इस्तीत है जो 625 वर किलोमेटर की छेतरफल में फैला हुआ है यहाँ विभिन परकार के वन्यजीव पाये जाते हैं जिसमें बाग परमुक है तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद वन्यमात्रम